Hello guys, welcome again on my YouTube channel. तो कल एक मैंने जो वीडियो डाली थी राइटिंग टास्क टू के फिक्स सेंटेंस, आज उस सीरीज़ का सेकंड डे है और आज मैं 11 फिक्स लाइंस जो है 11 फिक्स सेंटेंस प्लस वोकेबलरी आपको टीच करने जा रहा हूँ। हिंदी बोलने का रीज़न ये है कि काफ़ी बच्चे डियर स्टूडेंट्स हिंदी बोलने वाले मीडियम से हैं तो उनको पंजाबी समझ नहीं आती, बट पंजाबी बच्चे को हिंदी समझ में आ जाती है, इसलिए हम हिंदी में वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। तो I hope आप फिर भी इस वीडियो को देखोगे और लर्निंग कंटिन्यू रखोगे, ठीक है। चलो स्टार्ट करने से पहले जस्ट आधा मिनट मैं अपने लिए लूँगा। आप संडे को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो मैं क्लास देता हूँ उसको ज्वाइन कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सब्सक्राइब ज़रूर करो, अगर मैं आपके लिए कुछ कर रहा हूँ तो प्लीज़ आप भी मेरे लिए कुछ करो। इस वीडियो का टारगेट है आप 250 लाइक्स ओनली, 250 लाइक मैं मांग रहा हूँ इस वीडियो के लिए। और आप ये वीडियो को अपने पाँच आइल्स, चाहे वो पीटी कर रहा है, चाहे वो वैसे स्पीकिंग करता है, सीख रहा है, स्पोकन का स्टूडेंट है, पाँच दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करो। और आप स्पीकिंग की पीडीएफ बाय कर सकते हो जो मेरी खुद की लिखी हुई है। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं जी। अपने पास फर्स्ट सेंटेंस है, इसमें आप काफ़ी वर्ड सीखोगे और सेंटेंस फॉर्मेशन सीखोगे। तो सेंटेंस है, If procreators want not to make their children's future hazy but want their holistic development, they should inculcate them to start reading books at a small age. ठीक है, तो प्रोक्रेटर्स मैंने यहाँ किसको कहा है, पेरेंट्स को, जो पैदा करने वाले होते हैं उनको हम प्रोक्रेटर्स बोल सकते हैं। चिल्ड्रंस फ्यूचर हैजी मतलब अगर अपने बच्चों का जो फ्यूचर है उसको धुंधला नहीं करना चाहते, लाइक अच्छा बनाना चाहते हैं, बुरा नहीं बनाना चाहते, तो हैजी का मीनिंग होता है धुंधला, ठीक है, थोड़ा ब्लर, ठीक है। बट उसको होलिस्टिक डेवलपमेंट चाहते हैं, संपूर्ण ग्रोथ चाहते हैं, तो उन्हें चाहिए कि इनकलकेट करें। इनकलकेट होता है दिमाग में बिठाना। क्या चीज़, ये चीज़ दिमाग में बैठा दें कि आप रीडिंग की बुक्स जो है वो रीड किया करो, छोटी एज से स्टार्ट कर दें, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, सॉरी सेंटेंस की ओर। सेकंड सेंटेंस देखो, doing theory as well as Bible study gradually makes a pupil honest and wise to his aim. तो डूइंग थ्योरी, थ्योरी तो आपको पता ही है, बाइबल स्टडी का क्या मतलब होता है कि प्रैक्टिकल स्टडी, ठीक है। तो ये मैं वोकैबुलरी भी आपको साथ साथ में टीच कर रहा हूँ। ऐसे सेंटेंस बनाओगे तो आपका बैंड स्कोर डेफिनेटली आएगा। और अगर आप फास्ट लर्निंग करना चाहते हो, ऐसी चीज़ें रोज़ सीखना चाहते हो, और इसके अलावा जो आइल्स के लिए रिक्वायर्ड चीज़ें, तो फिर आप रेगुलर क्लासेस में भी आ सकते हो। हम सेंटेंस की बात करते हैं।
थ्योरी और बाइबल स्टडी धीरे धीरे करने से एक बच्चा ऑनेस्ट, ईमानदार और वाइज, लाइक वाइज होता है सियाना, ठीक है, सियाना बनता है अपने एम को लेके, ठीक है। नेक्स्ट देखो, daily practicum study with diverse community. अब प्रैक्टिकम स्टडी क्या होती है, मतलब प्रैक्टिकल स्टडी, जैसे with diverse community. Diverse community का क्या मतलब हो गया कि कोई बच्चा किसी गोत का, कोई बच्चा किसी कैटेगरी का, कोई बच्चा लाइक संधू सिद्धू जैसे होते हैं, ठीक है, वैसे ही कोई मल्होत्रा, ठीक है, अलग अलग कम्युनिटी से जो बच्चे होते हैं, ठीक है। Daily practicum study with a diverse community at school और college curriculum provides a chance to get various ideas, ठीक है। तो स्कूल कॉलेज करिकुलम क्या होता है, जो स्कूल कॉलेज का सिलेबस वगैरह होता है, उसमें अगर एक बच्चा प्रैक्टिकल स्टडी करता है, प्रैक्टिकम स्टडी करता है, तो वो अच्छे अच्छे आइडियाज़ सीखता है। अगला सेंटेंस है, creative subjects help budding minds to get futuristic benefits. ये सेंटेंस मैंने कल भी डाला था, बट इसमें जो लास्ट वाले दो वर्ड्स हैं वो डिफरेंट है कि जो क्रिएटिव सब्जेक्ट्स होते हैं बडिंग माइंड्स को हेल्प करते हैं फ्यूचरिस्टिक बेनिफिट्स के लिए। जिनको बडिंग माइंड का मीनिंग नहीं पता वो कल वाली वीडियो ज़रूर देखो, ये एक सीरीज़ चल रही है, इसको एक साइड से ज़रूर फॉलो करो, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला अपना जो सेंटेंस है वो है neglected people by the society abduct juveniles in lieu of demanding ransom. तो ये सेंटेंस बहुत वोकेबलरी से फिल्ड है, आपको ये अभी हो सकता है डिफिकल्ट लग रहा हो, बट एक सेकंड में मैं इसको सिंपल बनाने वाला हूँ। निगलेक्टेड पीपल कौन होते हैं? जिनको ज़माना नकार देता है, जिनको दुनिया अच्छा नहीं समझती भी, चल भाई चल तेरी यहाँ पे कोई जगह नहीं, जिनको ना ही सुनने को मिलती उसको बोलते हैं निगलेक्टेड पीपल, ठीक है। अबडक्ट जुवेनाइल्स, अबडक्ट का मतलब होता है किडनैप करना, ठीक है। वो छोटे बच्चों को किडनैप करते हैं in lieu of demanding ransom. Ransom होती फिरौती, मतलब बदले में पैसे मांगने। वो हम मूवीज़ में देखते हैं ना, अगर आप अपने बच्चे की सलामती चाहते हो तो पचास करोड़ लेकर आ जाओ, है ना, तो वो चीज़ इन ल्यू ऑफ का मीनिंग होता है के बदले में, ठीक है। तो जो ज़माने से नकारे हुए लोग होते हैं वो बच्चों को किडनैप करते हैं और बदले में फिरौती मांगते हैं। जब आपका कोई क्राइम वगैरह के रिलेटेड टास्क आता है तो इस, ये सेंटेंस आपका काम आएगा। नेक्स्ट देखो, when students work with cooperation cordiality among them increases. तो जब कोई स्टूडेंट कोई एजुकेशन के रिगार्डिंग आपका सेंटेंस आता है, टॉपिक आता है, तो उसमें ये सेंटेंस चलेगा और ये वोकेबलरी चलेगी कि जब स्टूडेंट्स बच्चे कोऑपरेशन के साथ लाइक मिलजुल कर काम करते हैं, कोरडेलिटी होती है सद्भावना, लाइक फ्रेंड, एक फ्रेंडली बिहेवियर जो है वो उनमें इंक्रीज होता है, तो कोरडेलिटी, ठीक है।
The nature and nurture of a child depends on parents. Nature होता है स्वभाव, ठीक है, नर्चर होता है पालन पोषण, कैसे उसको पाला गया है, किस माहौल में बच्चे को रखा गया है। लाइक उसको सुबह उठते ही अच्छा खाना मिलता था, जब पापा से गालियाँ मिलती थी ना, तो वो इस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ कि बच्चे का स्वभाव और बच्चे का जो पालन पोषण होता है वो पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है। जब कोई पेरेंट्स स्टूडेंट्स ऐसे ऐसे आते हैं तो ये, ये लाइंस आपकी काम आती हैं। ये लाइंस आप स्पीकिंग में भी यूज़ कर सकते हो, राइट। ओके, नेक्स्ट है the nature of a child depends on parents like how they nurtured children. तो ये वही बात जो मैंने पिछले सेंटेंस में बोली उसकी ट्रांसलेशन ये है कि एक बच्चे का स्वभाव पेरेंट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि उसका पालन पोषण कैसे किया गया है, ठीक है। आगे चलते हैं। Preservative food is injurious to health. तो प्रिजर्वेटिव फूड कौन सा होता है? जो पैक्ड फूड होता है, डब्बों में आता है, लाइक जिनकी एक्सपायरी डेट होती है तीन महीने चार महीने, ठीक है, तो उनमें कुछ प्रिजर्वेटिव्स डाले जाते हैं, कुछ ऐसी गैस, कुछ ऐसी केमिकल्स डाले जाते हैं जो उस फूड को दो दो तीन तीन महीने के लिए सेफ रखते हैं। इंजूरियस होता है खतरनाक, लाइक डेंजरस, इंजरी वाला, ठीक है, हेल्थ के लिए नुकसानदायक है। आगे एक सेंटेंस और देखो, bad nutritional values of food have lethal outcomes, ठीक है, जिस फूड की बैड न्यूट्रिशनल वैल्यू होती है, न्यूट्रिशनल वैल्यू का मीनिंग क्या होता है, विटामिन्स, ठीक है, कितनी शुगर है, कितना उसमें खनिज है, कितना उसमें कार्ब्स है, कितना उसमें लाइक प्रोटीन है, ये सब होते हैं न्यूट्रिशनल वैल्यूज़, ठीक है। तो हम बोल रहे हैं bad nutritional values of food have lethal outcomes. Lethal का मतलब होता है घातक, ठीक है, बहुत बुरी आउटकम्स होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो, parents can instil a sense of compassion and integrity into a child, ठीक है। इंस्टिल होता है मन में बिठाना, लाइक पेरेंट्स जो है वो एक मन में बिठा सकते हैं क्या चीज़, कंपैशन होता है दया भावना, ठीक है, इंटीग्रिटी होती है लाइक हिंदी में अब इसको क्या बोलूँ, ये भी लाइक रिस्पेक्ट के रिलेटेड एक वर्ड होता है, अभी हिंदी में इसका मीनिंग मुझे माइंड में नहीं आ रहा। तो parents can instil a sense of compassion and integrity into a child, ठीक है। आप इसको एक बार सर्च फिर भी कर लेना, बट मेरे में कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनके हमें हिंदी में मतलब नहीं पता होते। जैसे बहुत सारे बच्चे हैं कि हम अगर बोल दें कि जैसे जो नए बच्चे ज-, जन्म ले रहे हैं ना, उनको शु-, शुरू से ही सॉरी वर्ड सुनने को मिलता है, उनको कभी सिखाया नहीं जाता मुझे माफ़ कर दो ना, वो उनको बचपन से ही उनकी माएँ सॉरी सिखाती हैं, टेंशन वर्ड सिखाती हैं, प्लीज़ सिखाती हैं, उनको सिखाया ही नहीं जाता कि कृपया, उनको बताया नहीं जाता कि एप्पल को सेब बोलते हैं, वो बाद में अपने आप सीख लेते हैं भी हाँ ये, अ, मेरे मम्मी पापा इसको सेब बोल रहे हैं तो शायद ये सेब होता है। बट उन पेरेंट्स की कोशिश क्या होती है कि पहले दिन से ही इंग्लिश के वर्ड सिखाते हैं, मैंगो, तो वो बाद में धीरे धीरे बच्चे को पता चलता है। ऐसे ही मैंने इंटीग्रिटी को इंग्लिश में ही सीखा तो मुझे इसका हिंदी का मीनिंग नहीं पता है।
Okay, question of the day है जी, अल्मा मैटर एक वर्ड है, अल्मा मैटर्स, ठीक है, इसका क्या सिनोनिम है और क्या इसका मीनिंग है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और if you want fast learning and crack IELTS within one और two months, contact me on my given number. Number मैंने दिया है, ठीक है, मेरा Easy IELTS with Ankush Kamboj, Ankush मेरा नाम है। तो ऐसी ही लर्निंग मैं चीज़ों को इजी बना बना कर बच्चों को देता हूँ। बच्चे, जो बच्चों को बाहर तीन चार चार पाँच पाँच महीने लगते हैं आइल्स क्रैक करने में, मेरी गारंटी के साथ वो दो दो महीने बाद एग्ज़ाम देते हैं और अपना एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं। ओके, थैंक यू जी, बाय बाय।